हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे Sunday टेस्ट की। ये हमारा दूसरा टेस्ट है। इससे पहले पहला टेस्ट कंडक्ट किया जा चुका है। यदि आपने वो नहीं देखा है तो पहले वो देखिएगा, फिर आप ये देखिएगा, या इस वीडियो का कंप्लीट होने के बाद उस टेस्ट पर जाइएगा। दोस्तों इसमें होंगे 10 से 12 क्वेश्चन और आपको कमेंट बॉक्स में इनके आंसर देने होते हैं। इसमें बिना ऑप्शन के क्वेश्चन होते हैं, इसमें कोई भी ऑप्शन नहीं होता। जो भी हमने वीक में पढ़ा होता है वही क्वेश्चन लिए गए होते हैं और उन्हीं का टेस्ट होता है। इससे आपका वीकली रिपोर्ट ली जाती है कि आपने 10 में से कितना स्कोर किया, और हमें भी पता चल जाता है कि हम आपके लिए जो कर रहे हैं वो वाकई कारगर है या नहीं है। दोस्तों इससे पहले यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो मैं आपको बता दूं कि इस चैनल पर आपको HP Police के रिगार्डिंग हर इंफॉर्मेशन दी जाती है, इसलिए आपको चैनल पर बने रहना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन जरूर ऑन करना है। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आज की वीडियो का सबसे पहला क्वेश्चन है, आपको कार्य का मात्रक बताना है। पहला क्वेश्चन है, कार्य का मात्रक क्या होता है? ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? हमारा थर्ड क्वेश्चन है, हाइग्रोमीटर क्या है? दोनों हाइग्रोमीटर और हाइड्रोमीटर साइंस के चैप्टर में आपको पढ़ाए गए हैं, जिसमें हमने इंस्ट्रूमेंट्स कंप्लीट किए थे, उसमें दोनों चीज़ें डिस्कस की जा चुकी हैं। यदि आपने वो नहीं देखी है वीडियो, वो भी देख लीजिएगा। नेक्स्ट चौथा क्वेश्चन है हाइग्रोमीटर। फोर्थ के बाद फिफ्थ क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिविटा की खोज जो है वो किसने करी थी? नेक्स्ट क्वेश्चन है, छठा क्वेश्चन है, पेसमेकर का संबंध जो है वो शरीर के किस अंग से होता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है सातवां क्वेश्चन, मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्लैंड कहा जाता है? दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इंग्लिश से लिया गया है, जो भी हमने इस बार हमने इस वीक में पढ़े नाउन। नाउन यदि आपने अच्छे तरह पढ़े होंगे तो आप इस क्वेश्चन का जवाब जरूर दे पाओगे। क्वेश्चन क्या है? The police is coming toward us now, the police are coming toward us now. दोनों में आपने बताना है कौन सा आपका करेक्ट है, ए या बी। नेक्स्ट है आपका नाइन्थ और टेंथ क्वेश्चन। नाइन्थ में भी आपने ए और बी में चूज करना है कि कौन सा ऑप्शन जो है वो आपका सही है। The scissors are very sharp, the scissors is very sharp. दोनों में से आपने बताना है कौन सा जो है वो सही क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेंथ है, रचना के आधार पर शब्द के कितने प्रकार होते हैं? दोस्तों इसमें आपने प्रकार तो बताने ही हैं और प्रकार जो जो प्रकार होते हैं उनका नाम भी आपने प्रॉपर कमेंट बॉक्स में लिखना है। दोस्तों ये थे आपके दस क्वेश्चन। यदि आप दस के दस दे पाओगे उत्तर तो आपकी तैयारी अच्छी चली हुई है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर सकते हैं, because आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। वीडियो को शेयर जरूर करें दोस्तों, तैयारी कर रहे बच्चों के पास ये वीडियो पहुंचनी चाहिए। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप खुश रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।